जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय श्रीमद्भागवत महापुराण की। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से आज हम आपको सुनाने जा रहे हैं श्रीमद्भागवत महापुराण के दसवें स्कंध के अठतीसवें अध्याय की परम पावन कथा। इस अध्याय का नाम है केशी दैत्य का मारा जाना। आज वैसे भी आमलकी एकादशी का व्रत है। आमलकी एकादशी के व्रत के दिन ये कथा हम अपने चैनल पर डाल रहे हैं, तो आज जो इस कथा को भक्त सुनेंगे उनको अधिक पुण्य फल की प्राप्ति होगी। वैसे तो श्रीमद्भागवत महापुराण की कथा कभी भी सुनी जाए बहुत ज़्यादा पुण्य फल मिलता है, लेकिन अगर एकादशी के व्रत के दिन ये कथा सुनी जाए तो भगवान की अधिक कृपा मिलती है। तो अब आज की कथा इस प्रकार है। श्री शुकदेव जी महाराज आगे की कथा का वर्णन करते हुए कहने लगे हैं कि हे राजा परीक्षित, जिस प्रकार भगवान श्री कृष्ण जी ने केशी तथा व्योमासुर दैत्य को मारा तथा जिस प्रकार देवऋषि नारद जी ने श्री मनमोहन की स्तुति की, अब वे कथा सुनो। जब कंस ने श्री कृष्ण बलराम को मारने के लिए केशी दैत्य को भेजा, तब वह विशाल घोड़े का स्वरूप बनाकर नंद गांव में आ पहुंचा है। वहां जब वह लाल लाल आंखें निकालकर अपनी टापों से पृथ्वी को खोदने लगा और गोप ग्वालों को लातों से मारने लगा, उस समय सभी गोप ग्वालों ने भयभीत होकर श्री कृष्ण जी के पास जाकर उस घोड़े का सब हाल कह सुनाया है। श्री कृष्ण जी ने उन्हें धैर्य बंधाते हुए कहा है कि मैं अभी उसे देखता हूँ। इतना कहकर श्री श्याम सुंदर केशी के पास जाकर इस प्रकार कहने लगे हैं कि हे कपटी राक्षस, तू मुझे मारने आया है, तो यदि तुझ में कुछ शक्ति हो तो मुझसे लड़, मैं तेरा पराक्रम देखूंगा। ये सुनकर केशी दैत्य अत्यंत क्रोधित होकर उनकी ओर झपटा है। तब श्री श्याम सुंदर भगवान ने उसके आगे के दोनों पांव पकड़कर उसे इस प्रकार फेंका कि वह दो सौ पग की दूरी पर जा गिरा और कुछ देर तक मूर्छित रहा। चैतन्य होने पर वह फिर श्री मुरली मनोहर की ओर झपटा तो श्री श्याम सुंदर जी भगवान ने अपने हाथ को लोहे के समान कठोर बनाकर उसके मुंह में इस प्रकार डाल दिया जिस प्रकार सर्प बिल में घुस जाता है। केशी द्वारा बहुत काटने पर भी उनके हाथ में कोई घाव नहीं हुआ। तदुपरांत श्री कृष्ण जी ने अपना हाथ इतना मोटा किया कि उसके मुंह में वह हाथ फंस गया। उस समय केशी अपने मन में ये सोचने लगा कि जिस प्रकार मछली बंशी को निगलने के लाभ में अपने प्राण दे देती है, उसी प्रकार आज इस बालक का हाथ मुख में लेने के कारण मेरी मृत्यु निश्चित दिखाई देती है। उसने श्री नंद नंदन के हाथ को अपने मुख से निकालना चाहा, परंतु वह नहीं निकला। तब वह चिल्लाता हुआ पृथ्वी पर गिर पड़ा और उसके प्राण उसी समय निकल गए। तब उसका दैत्य रूप प्रकट हो गया। उसके मर जाने पर देवताओं ने प्रसन्न होकर श्री कृष्ण जी के ऊपर पुष्पों की वर्षा की है। आज सब ठाकुर जी के ऊपर पुष्पों की वर्षा कर रहे हैं। सभी देवी देवता आज प्रसन्न हैं। सभी ब्रजवासी भी आज अत्यंत प्रसन्न हैं। उस समय सभी ब्रजवासी श्री श्याम सुंदर से इस प्रकार कहने लगे हैं कि हे प्रभु, आज आपने हमारे प्राणों की रक्षा की, अन्यथा यह हम सबको मार डालता। नंद और यशोदा ने श्री कृष्ण जी को गोद में उठाकर बार बार प्रभु का आज मुख चूमा है। ठाकुर जी की सब जय जयकार करने लगे हैं। इतनी कथा सुनाकर श्री शुकदेव जी महाराज आगे की कथा का वर्णन करते हुए कहने लगे हैं कि हे राजा परीक्षित, श्री कृष्ण चंद्र जी केशी को मारने के उपरांत वहां से कुछ दूर कदम्ब के वृक्ष के नीचे जाकर खड़े हो गए। उसी समय देवर्षि नारद जी वहां पहुंचकर श्री श्याम सुंदर भगवान जी की इस प्रकार बड़ी मधुर स्तुति करने लगे हैं। देवर्षि नारद जी कहने लगे हैं कि हे त्रिलोकी के स्वामी, हे प्रभु, आपने केशी राक्षस को मारकर श्रेष्ठ कार्य किया है। हे ज्योति स्वरूप, मुझे चानूर, मुष्टिक, शल, तोशल आदि मल्ल और राजा कंस तथा उसके दंतवक्र आदि मित्र भी मरे ही दिखाई देते हैं। हे प्रभु, आप जरासंध, शिशुपाल आदि अधर्मी राजाओं को मारकर महाभारत में अठारह अक्षौहिणी सेना का संहार कराएंगे। हे भगवान, आप समुद्र के बीच द्वारिकापुरी बसाकर पांडवों को इस लोक तथा परलोक का सुख प्रदान करेंगे। हे दीन बंधु, आप काल यवन तथा भौमासुर आदि को मारकर सोलह हजार एक सौ कन्याओं को जिन्हें उसने बंदी बना रखा है मुक्त कराएंगे। हे दुष्ट दलन, आप शिशुपाल को जीतकर रुक्मणी का विवाह अपने साथ करेंगे। हे नाथ, आज से तीसरे दिन मैं आपके हाथ से मथुरा के राजा कंस को मरा हुआ देखूंगा। आप इंद्रलोक से पारिजात का वृक्ष लाकर सत्यभामा के घर में स्थापित करेंगे। आप ही राजा नृग को गिरगिट की योनि से मुक्ति प्रदान करेंगे। स्यमंतक मणि लाने के समय आप जाम्बवान की पुत्री जाम्बवती के साथ विवाह करेंगे। हे जगदीश्वर, इस समय कंस के घोर अधर्म के कारण पृथ्वी पर हाहाकार मचा हुआ है, अतः आप कृपा करके पृथ्वी का भार शीघ्रता से उतारिए। आप पृथ्वी तथा धर्म की रक्षा और अधर्मी राजाओं तथा दैत्यों का संहार करने के लिए सगुण अवतार लेकर प्रकट हुए हैं। हे महाप्रभु, आपको मेरा कोटि कोटि नमस्कार है। इतनी कथा सुनाकर श्री शुकदेव जी महाराज आगे की कथा का वर्णन करते हुए कहने लगे हैं कि हे राजा परीक्षित, देवऋषि नारद जी श्री मुरली मनोहर भगवान की स्तुति करने के उपरांत ब्रह्मलोक को चले गए हैं। तब श्री कृष्ण चंद्र जी श्रीवन में अपने सखा मंडल के बीच बैठ स्वयं तो राजा बने और किसी को मंत्री, किसी को सेनापति बनाकर खेलने लगे हैं। हे राजा परीक्षित, उधर राजा कंस ने अपने मित्र व्योमासुर को बुलाकर ऐसे कहा है कि हे बंधु, मैंने कृष्ण और बलराम को मारने के लिए अभी तक अनेक दैत्य भेजे हैं, परंतु उन्होंने सबको मार डाला है। अतः अब तुम जाकर मेरा कार्य सिद्ध करो। यह सुनकर व्योमासुर कंस को धीरज बंधा ग्वाल रूप धर करके जिस स्थान पर श्री कृष्ण जी अपने सखाओं सहित खेल रहे थे वहां पर आ पहुंचा है और श्री कृष्ण जी से इस प्रकार कहने लगा है कि मैं भी आपके साथ खेलना चाहता हूँ। उस समय श्री श्याम सुंदर जी ने उससे उत्तर दिया है कि तुम जो खेलना चाहो हम वही खेल खेलेंगे। वह बोला, हम तो चोर सिपाही का खेल खेलेंगे। जिस प्रकार चोर अपनी पीठ पर गठरी को उठाकर भागता है, उसी प्रकार एक बालक दूसरे बालक को अपनी पीठ पर चढ़ाकर भागे। तब श्री कृष्ण भगवान जी ने इसे स्वीकार किया और वो खेल खेलने लगे हैं। उस समय वह राक्षस बहुत से ग्वाल बालों को अपनी पीठ पर चढ़ाकर पर्वत की एक कंदरा में बंद करके आ गया। इसी प्रकार उसने सब ग्वाल बाल चुरा लिए। इस समय श्री कृष्ण जी अकेले रह गए। उस समय वह उन्हें ललकारता हुआ इस प्रकार कहने लगा कि अरे कृष्ण, आज मैं तुझे मारकर राजा कंस को प्रसन्न और निर्भय कर दूंगा। ऐसा कहकर जब व्योमासुर अपने वास्तविक रूप में आकर श्री मुरली मनोहर को मारने के लिए झपटा, तभी उन्होंने उसका गला दबाकर लात और मुक्कों से मार डाला। प्रभु के हाथों से मारे जाने के कारण आज व्योमासुर की मुक्ति हुई है। उससे पहले केशी दैत्य की मुक्ति भी हो गई, क्योंकि जो भगवान के हाथ से मारे जाते हैं वो चाहे राक्षस हों चाहे कोई भी हो, उनकी मुक्ति हो जाती है। आज प्रभु ने व्योमासुर को मार दिया है। उसके पश्चात आज श्री श्याम सुंदर भगवान जी कंदरा में जाकर सब ग्वाल बालों को वहां से निकाल कर ले आए हैं और सब ग्वाल बालों के बीच में बैठकर भोजन थाली पर भोजन किया है। फिर संध्या का समय होने पर श्री श्याम सुंदर जी भगवान आज सब ग्वाल बालों को साथ लेकर बांसुरी बजाते हुए घर वापस लौट आए हैं। पिछली रात्रि को यशोदा मैया जी ने स्वप्न देखा था कि श्री कृष्ण और बलराम जी नंद गांव में नहीं हैं। अतः जब तक श्री श्याम सुंदर भगवान जी वन में रहे, यशोदा मैया दिन भर इसी सोच में पड़ी रही। पिछली रात्रि के सारे स्वप्न को वो याद कर रही हैं।
तो यहीं पर श्रीमद्भागवत महापुराण के दसवें स्कंध के अठतीसवें अध्याय की कथा का विश्राम होता है। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से आज की इस कथा को सुनने के लिए आप सबका हार्दिक धन्यवाद। भगवान श्री राधा कृष्ण जी की श्रीमद्भागवत महापुराण की अनंत कृपा सदा आप सब पर, आपके परिवार पर बनी रहे, इसी मंगल कामना के साथ जय श्री राधा रानी सरकार की जय, श्री कृष्ण भगवान की जय, श्रीमद्भागवत महापुराण की जय, आमलकी एकादशी व्रत की जय, श्री शुकदेव जी महाराज की जय। जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।